हेलो फ्रेंड्स, मैं Ekta Sharma और हम पढ़ रहे हैं आज एक short story है A Cup Of Tea. A Cup Of Tea जो, जो कि Katherine Mansfield ने लिखी है। तो इसमें एक रोजमेरी नाम की एक लेडी के बारे में बताया जाता है, Rosemary Fell, जो कि एक धनवान महिला होती है। आ, उसके हस्बैंड का नाम Philip होता है। वो बहुत ही ज्यादा धनवान है, अच्छी खासी वो शॉपिंग करते हैं, शॉपिंग करने के लिए बाहर भी जाते हैं वो। तो इसमें बताया कि उसका किस टाइप टाइप से उसका एटीट्यूड है, कैसे उसके व्यू है दूसरे लोगों की तरफ। वो एक मिस स्मिथ नाम के एक लड़की से मिलती है, तो कैसे वो उसको शो ऑफ करती है कि हम लोग जो कि हम धनवान होते हैं तो हमारे अंदर दिल होता है, तो कैसे हम लोगों की मदद भी करते हैं। तो वो ऐसे दिखाती है कि लोगों का जो व्यू है धनवान लोगों के प्रति वो चेंज हो, वो ओनली दिखावा करती है। लेकिन जब उसके हस्बैंड बोलते हैं कि ये जो मिस स्मिथ है वो सुंदर है, ब्यूटीफुल है, तो वैसे ही उसका जो, जो व्यू होता है, उसका जो दृष्टिकोण होता है उसकी तरफ, तो वो चेंज हो जाता है। वो उसको थोड़े पैसे दे करके उसे घर से बाहर भेज देती है, फिर वो उसको निकाल देती है। पहले तो वो लेकर के आती है कि चाय के लिए पैसे मांगती है तब, लेकिन जैसे उसका हस्बैंड बोल देता है कि वो सुंदर है, तो वैसे ही उतने ही से टाइम के अंदर उसकी जो सोच होती है वो चेंज हो जाती है। तो देखो हम चैप्टर को स्टोरी को पढ़ते हैं, Cup Of Tea. Rosemary Fell was not exactly beautiful, कि जो Rosemary Fell थी वॉज नॉट एग्जैक्टली ब्यूटीफुल, कि वो एग्जैक्टली ब्यूटीफुल नहीं थी, मतलब पूर्ण रूप से वो सुंदर नहीं थी, ज्यादा सुंदर नहीं थी। नो, नहीं। You couldn't have called her beautiful, you couldn't have called her, कि तुम उसको नहीं कर सकते, आप उसको नहीं कर सकते, ब्यूटीफुल नहीं कर सकते, आप उसको सुंदर नहीं कर सकते। मतलब इतनी सुंदर नहीं थी कि आप उसको सुंदर कह सको, प्रीटी सुंदर, सुंदर नहीं कर सकते, क्वेश्चन मार्क है। देखो वेल अच्छा, if you took her to pieces, कि इफ यदि यू टुक हर, आप उसको ले टू पीसेज, पीसेज यानी यदि आप उसको टुकड़ों में ले, मतलब जो रोजमेरी है अगर आप उसको आ, पूरा न देख करके, होल बॉडी न देख करके, अगर आप उसको टुकड़ों में ले, हिस्सों में ले, बट लेकिन वाई बी सो क्रूअल, कि इतने क्रूअल क्यों बने, इतने निर्दयी क्यों बने, as to take anyone to pieces, कि किसी को भी हम पीसेज में ले, टुकड़ों में ले, मतलब इतने पहले तो खुद ही बोलते हैं कि उसको टुकड़ों में ले, फिर बोलते हैं इतने निर्दयी क्यों बने कि उसको टुकड़ों में ले। टुकड़ों में लेने का मतलब ये नहीं है कि उसके मतलब काट काट के अलग अलग टुकड़ों में ले, मतलब उसके एक एक चीज को देखें, आंखें अलग उसकी सपोज करें, उसका जो बॉडी है उसको अलग देखें, उसके हाथ कैसे हैं, उसका नाक कैसा है, मतलब उसके हर एक पार्ट की बात कर रहे हैं, तो वैसे पीसेस में लेने की बात कर रहे हैं। तो देखो यहाँ पे ये बता रहे हैं कि she was young, brilliant, extremely modern, exquisitely well dressed, amazingly well read in the newest of the new books, and her parties were the most delicious mixture of the really important people.
And artist quaint creatures, discoveries of her, some of them too terrifying for word, but others quite presentable and amusing. तो देखो she was young, कि वो यंग थी, आ, मतलब युवा थी, ब्रिलियंट मतलब बुद्धिमान थी, एक्सट्रीमली मॉडर्न अत्यधिक मॉडर्न थी, आधुनिक थी, एग्जीक्यूटली वेल ड्रेस, एग्जीक्यूटली मतलब एकदम विशिष्ट रूप से वो अच्छे ड्रेस पहनी हुई थी, मतलब सुंदर कपड़े पहनती थी वो, क्योंकि धनवान थी तो वेल ड्रेस थी। Amazingly well read in the newest of the new book, कि अमेजिंगली मतलब सरप्राइजिंग, एक आश्चर्यजनक रूप से वो जो न्यू बुक्स होती थी उसमें सबसे न्यूएस्ट मतलब नवीन बुक्स में भी सबसे नवीनतम जो पुस्तक थी, सबसे जो न्यू पुस्तक थी, सुपरलेटिव डिग्री है, तो उसको वो पढ़ने वाली थी। एंड हर पार्टीज, और उसकी यहाँ जो पार्टीज होती थी, जो, जो मतलब दावत वगैरह होती थी, पार्टीज होती थी, वो the most delicious mixture of the really important people. तो वो डिलीशियस मिक्सचर मतलब बहुत ही शानदार उसमें मिश्रण होता था, किसका, रियली इंपॉर्टेंट पीपल मतलब वास्तविक रूप से महत्वपूर्ण लोगों का उसमें मिक्सचर होता था, मिश्रण होता था। एंड आर्टिस्ट और कलाकारों का भी होता था, क्वेंट क्रिएचर, क्वेंट मतलब जो आकर्षक, जो अट्रैक्टिव क्रिएचर्स थे उनका मिश्रण होता था। डिस्कवरीज ऑफ हर मतलब उसकी डिस्कवरीज होती थी, उसकी खोज, खोजों का होता था, मतलब खुद की जो रोजमेरी थी उसकी खुद की जो डिस्कवरीज होती थी, खोज होती थी, उनका मिश्रण होता था। And some of them too terrifying for words, and some of them और उनमें से कुछ जो होते थे वो टेरिफाइंग होते थे, टू टेरिफाइंग मतलब ज्यादा डरावने होते थे, फॉर वर्ड्स यानी शब्दों से भी अधिक डरावने कुछ लोग उनमें होते थे। बट अदर क्वाइट प्रेजेंटेबल, लेकिन दूसरे जो होते थे वो क्वाइट मतलब एकदम से प्रेजेंटेबल, प्रस्तुत करने योग्य, बताने योग्य होते थे, एंड अम्यूजिंग मतलब प्रसन्न करने वाले होते थे। जो कुछ दूसरे लोग होते थे, कुछ तो एकदम शब्दों से भी बजाय ज्यादा टेरिफाइंग होते थे, लेकिन कुछ जो दूसरे थे वो प्रेजेंटेबल होते थे, उनको प्रस्तुत किया जा सकता था, एंड अम्यूजिंग और वो प्रसन्न करने वाले होते थे। इसके बाद में देखो, Rosemary had been married two years. तो Rosemary had been married, Rosemary उसकी शादी हुए कितना टाइम हो गया, टू इयर्स हो गए थे, दो साल हो गए थे रोजमरी की शादी को। She had a duck of a boy, she had a duck, duck मतलब जो बतख होती है, तो बतख जैसे चंचल क्रिएचर माना जाता है बतख को। तो she had a duck of a boy मतलब उसका एक लड़का था जो डक के समान था, मतलब बतख जैसा चंचल लड़का था। नो नहीं, नॉट पीटर माइकल मतलब पीटर माइकल नहीं। And her husband absolutely adore her, adored her, and her husband और उसके जो हस्बैंड थे, उसके जो पति थे, एब्सोल्युटली वो पूर्ण रूप से निश्चय ही अडोर्ड हर, अडोर वैसे तो पूजा करना होता है, प्रशंसा करना भी होता है साथ में, और उसके जो हस्बैंड है वो उसको पूर्ण रूप से उसको उसकी प्रशंसा करते थे, उसकी पूजा करते थे। They were rich, really rich, not just comfortably well off, which is odious and stuffy and sounds like one's grandparents.
कि दे वर रिच, वो रिच थे, धनवान थे, रियली रिच, वास्तव में धनवान, not just comfortably well off, कि न केवल कंफर्टेबली वेल ऑफ मतलब न केवल आरामदायक रूप से कंफर्टेबली वेल ऑफ नहीं थे वो, न केवल वो आरामदायक रूप से धनवान थे, विच इज ओडियस, जो कि बहुत ही ओडियस होता है, उबाऊ होता है, नीरस होता है, एंड स्टफी, और वो पुराने तरीके का होता है, and sounds like one's grandparent, और जो किसी के जो ग्रैंड पेरेंट्स होते हैं, दादा दादी होते हैं, उनके समान जैसे वो प्रतीत होते थे, तो उस टाइप के वो धनवान नहीं थे, वो अलग टाइप के धनवान थे। देखो कैसे धनवान थे। But if Rosemary wanted to shop she would go to Paris as you and I would go to Bond Street. तो कितने धनवान थे देखो। बट इफ, लेकिन इफ यदि रोजमरी वांटेड टू शॉप, यदि रो, रोजमरी है वो शॉप करना चाहती थी, खरीदारी करना चाहती थी, शॉपिंग करना चाहती थी, तो she would go to Paris, तो वो पेरिस जाती। एज यू एंड आई, जैसे कि आप और मैं, would go to Bond Street, हम जैसे बॉन्ड स्ट्रीट जाते हैं आप और मैं, तो वो पेरिस जाती थी। If she wanted to buy flowers, the car pulled up at that perfect shop in Regent Street, and Rosemary inside the shop just gazed in her dazzled, rather exotic way and said, I want those and those and those. तो देखो, if she wanted to buy flowers, यदि वो फ्लावर्स को बाई करना चाहती थी, यदि वो फूल खरीदना चाहती थी, तो देखो वो शॉपिंग करना चाहती थी तब तो पेरिस जाती थी, लेकिन यदि जब वो फूल खरीदना चाहती थी तो the car pulled up, car है वो pulled up at that perfect shop, तो जो कार है वो जाती थी कहाँ पे, आ, मतलब पुल्ड अप मतलब घसीटी जाती थी या कार है वो जाती थी at that perfect shop, उस परफेक्ट शॉप तक, उस पूर्णतम जो दुकान थी वहां तक, इन रेजेंट स्ट्रीट की जो रिजेंट जो स्ट्रीट थी वहां पे एक परफेक्ट शॉप तक कार है वो जाती थी, मतलब फूलों की एक परफेक्ट शॉप थी तो वहां तक जाती थी। And Rosemary inside the shop, और रोजमरी है वो शॉप के अंदर, दुकान के अंदर रोजमरी है, just gazed in her dazzled, कि अपनी डेजल्ड मतलब चकाचौंध कर देने वाली अपनी निगाहों से वो वहां पे घूरती दुकान के अंदर, रेदर एग्जोटिक वे, मतलब एग्जोटिक होता है एक आकर्षक पूर्ण तरीके की बजाय, मतलब एक थोड़े से आकर्षित तरीके के समान अट्रैक्टिव वे के साथ में वो अपनी डेजर्ट आइज के साथ में अपनी मतलब चकाचौंध कर देने वाले तरीके से वो घूरती थी। गेज होता है घूरना, देखना, एकदम एक टकटकी लगा करके देखना। तो वैसे वो दुकान के अंदर वो देखती थी। एंड सेड, और वो कहती थी, क्या कहती थी, I want those and those and those, मतलब फ्लावर्स के लिए वो कहती थी कि मुझे वो वो मतलब वो फ्लावर्स चाहिए, वो फूल चाहिए। Give me four bunches of those, कि गिव मी फोर बंचेज, की मुझे चार बंच दो, चार गुच्छे दो ऑफ दोज, मतलब उन फूलों की मुझे चार गुच्छे हैं वो दे दो। And that jar of roses, और वो रोजेज का जो जार है, गुलाब के फूलों का जो जार है वो भी दे दो। यस, हाँ। I will have all the roses in the jar, कि I will have, मैं लेती हूँ, ऑल द रोजेज, सभी रोजेज को, सभी गुलाबों को मैं लेऊँगी, इन द जार मतलब जार में रखे हुए जो सारे रोजेज हैं उनको मैं लेऊँगी। नो, नहीं, नो लाइलेक मतलब लाइलेक नहीं, जो बैंगनी रंग के जो फूल है, लाइलेक मतलब जो बैंगनी कलर के जो फूल होते हैं उनके लिए आया है कि उन लाइलेक नहीं चाहिए मुझे, मुझे वो बैंगनी फूल नहीं चाहिए। I hate lilac, कि मैं लाइलेक जो फूल होते हैं, जो बैंगनी फ्लावर्स होते हैं, उनसे मैं घृणा करती हूँ। It's got no shape, कि इनकी कोई शेप नहीं होती है, इनका कोई आकार नहीं होता है। The attendant bowed and put the lilac out of sight as though this was only too true, कि द अटेंडेंट, जो अटेंडेंट था, जो वहाँ पे मतलब काम करने वाला जो था, जो आ, एक तरीके से सर्वेंट बोल सकते हैं, जो उस शॉप वाला था, तो वो बाउड मतलब वो झुका, एंड पुट द लाइलेक, और जो लाइलेक थे, जो बैंगनी रंग के फूल थे, उनको आउट ऑफ साइट रख दिया, मतलब दृष्टि से दूर रख दिया, उनकी नजरों से अलग हटा दिया, आ, जो रोजमेरी थी। एज दो जैसे कि this was only too true, कि दिस वॉज जैसे कि क्या हो, मानो दिस वॉज ओनली कि वो ही केवल एकमात्र क्या हो, ट्रू था, जो ही, जो कि मतलब एकमात्र सत्य था, ट्रू था, इस रूप में उसको दृष्टि से दूर ही हटा दिया लाइलेक को। लाइलेक वॉज ड्रेडफुली शेपलेस, जो लाइलेक जो फ्लावर थे, जो बैंगनी रंग के फूल थे, वो ड्रेडफुल यानी भयानक रूप से वो शेपलेस थे, भयानक रूप से वो बिना किसी आकार के थे। Give me those stumpy little tulip, के गिव मी मुझे दो, दो stumpy looking, stumpy little tulip मतलब जो स्टम्पी मतलब जो छोटे छोटे जो आ, जो ट्यूलिप, ट्यूलिप मतलब जो कप के आकार के जो फूल हैं, तो वो बोलती है कि मुझे वो कप के आकार के जो फ्लावर्स है, फूल है, वो छोटे छोटे फूल है, वो मुझे दो। Those red and white ones, कि वो रेड मतलब वो लाल और जो व्हाइट है, जो सफेद कलर के फूल है, वो इन्वर्टेड कोमा में देखो उसका डायलॉग आया है रोजमेरी का। And she was followed to the car by a thin shop girl staggered under an immense white paper armful that looked like a baby in long clothes. And she was followed, और उसका अनुसरण किया गया, मतलब उसके पीछे पीछे कार तक आ, कौन, किसने अनुसरण किया, भाई ये थिन शॉप गर्ल, एक पतली सी दुकान वाली लड़की ने कार तक उसको फॉलो किया, उसके पीछे आई। स्टेगरिंग लड़खड़ाते हुए, under an immense white paper, कि एक इमेंस व्हाइट पेपर के नीचे, जैसे एक सफेद बड़े कागज के नीचे, आर्मफुल, आर्मफुल मतलब एकदम बाहें भर करके, that look like a baby in long cloth, कि अपनी बाहें भर करके मतलब एक बड़े सफेद कागज के नीचे, एक इमेंस यानी एक विशाल एक बड़ा सा व्हाइट कागज के नीचे अपने आर्मफुल अपनी बाहों में भर करके एक दुकान की जो पतली जो लड़की थी, एक पतली दुकान की जो लड़की थी, वो लड़खड़ाते हुए, स्टेगरिंग मतलब लड़खड़ाते हुए धीरे धीरे वो जो कार तक उसको फॉलो किया उस रोजमेरी को। दैट लुक, जो बच्ची है वो लुक दिखाई देती थी like a baby in long cloth, जो कि एक लॉन्ग क्लोथ के अंदर, एक लंबे वस्त्रों के अंदर जैसे एक बच्चा होता है उसके समान जो दिखाई देती थी। तो वो जो लड़की थी जो कि एक लंबे कपड़ों में बेबी के जैसे दिखने वाली एक पतली दुकान वाली लड़की ने एक बड़े सफेद कागज के नीचे अपनी बाहें भर करके उन फूलों के गुच्छों के साथ, आम फूल मतलब फूलों, उसके बाहों के अंदर जो फूलों का गुच्छा है जो उसने मांगे थे, तो उनको लेकर के कार तक उसके पीछे गई। One winter afternoon she had been buying something in a little antique shop in Curzon Street. तो देखो बता रहे हैं कि वन विंटर आफ्टरनून कि एक सर्दी की आफ्टरनून के टाइम, एक सर्दी की दोपहर के समय, शी हैड बीन बाइंग, वो खरीद रही थी समथिंग कुछ चीज, in a little antique shop, एक छोटी सी एंटिक शॉप के अंदर, मतलब जो रेयर चीजों की जो दुकान होती है, दुर्लभ वस्तुओं की जो दुकान होती है, वहां पे कुछ खरीद रही थी इन कर्जन स्ट्रीट की कर्जन स्ट्रीट में एक छोटी सी दुर्लभ वस्तुओं की जो दुकान होती है वहां पे वो कुछ खरीद रही थी। It was a shop she like, it was a shop, वो एक ऐसी दुकान थी शी लाइक जिसको वो लाइक करती थी, पसंद करती थी। For one thing one usually had it to oneself, कि फॉर वन थिंग मतलब एक वस्तु के लिए one usually had it to oneself, कि कोई भी व्यक्ति है वो यूजुअली मतलब सामान्य रूप से had it to oneself वो अपने लिए रख सकता था, मतलब ये दुकान ऐसी थी जहां पे एक चीज के लिए कोई एक व्यक्ति सामान्य रूप से अपने लिए इसको रख सकता था। And then the man who kept it was ridiculously fond of serving her. तो देखो एंड देन और फिर द मैन जो आदमी who kept who kept it was ridiculously fond of serving her, कि द मैन एंड देन और फिर the man who kept it जो इसका रखवाला था, मतलब जो आदमी जो इसकी देखभाल करता था इस दुकान का, इट वाज रिडिकुलसली रिडिकुलसली मतलब रिडिकुलसली होता है uh, एकदम हास्यास्पद रूप के साथ में, uh, तो वो फॉन्ड ऑफ मतलब लगाव रखता था सर्विंग हर उसकी सेवा करने का। तो उस दुकान में जो रखवाला था, जो इस दुकान की केयर करने वाला था, वो हास्यास्पद रूप से उसकी सेवा करने का लगाव रखता था। He beamed whenever she came in. He beamed, beam मतलब वो स्माइल करता था, मुस्कुराता था। Whenever she came in, जब भी वो आती थी तो वो स्माइल करता था। He clasped his hands, तो ही क्लैप्स हिज हैंड वो अपने हाथों को क्लैप्स मतलब पकड़ लेता था। ही वॉज सो ग्रेटिफाइड, कि ही वॉज सो ग्रेटिफाइड वो इतना ग्रेटिफाई होता था, इतना वो हैप्पी होता था, खुश होता था कि ही कुड स्केर्सली स्पीक, कि वो स्केर्सली मतलब बहुत ही मुश्किल से, बहुत ही कम है वो स्पीक यानी बोलता था। तो वो इतना खुश हो जाता था, वो आ जाती थी तब, क्योंकि वो धनवान लेडी थी, आ, पैसे भी अच्छे मिलते थे, तो वो मुश्किल से कुछ बोल पाता था, इतना वो हैप्पी हो जाता था। फ्लैटरी ऑफ कोर्स, वास्तव में वो क्या करता था, फ्लैटरी चापलूसी करता था। All the same there was something, कि ऑल द सेम और इसी प्रकार की सेम चीजें हैं वो, देर वॉज समथिंग वहां पे कुछ होता था, मतलब इसी प्रकार की चीजें हैं वो होती थी। You see madam, he would explain in his low respectful tone, I love my things. कि यू सी मैडम, कि मैडम आप देखिए, यू सी आप देखिए मैडम, ही वुड एक्सप्लेन वो एक्सप्लेन करेगा, व्याख्या करेगा, in his low respectful tone, कि अपनी एक धीमी सम्मान से परिपूर्ण टोन के साथ में वो एक्सप्लेन करेगा कि आप देखिए madam, I love my things, कि मैं अपनी चीजों से प्रेम करता हूँ।
I would rather not part with them than sell them to someone who does not appreciate them, who has not that fine feeling which is so rare. कि I would rather not part with them, कि I would rather not part, part मतलब अलग हो जाने के लिए कि मैं अलग नहीं होऊंगा, विद देम इन चीजों से, मतलब जिनसे मैं प्रेम करता हूँ उन चीजों से मैं अलग नहीं होना चाहूंगा। देन सेल मतलब जब तक कि मैं सेल, सेल बेच नहीं दूं, देम उनको, टू समवन किसी ऐसे व्यक्ति को जब तक कि मैं बेच नहीं दूं, who does not appreciate them जो कि उनकी प्रशंसा नहीं करेगा, मतलब मैं इन चीजों से जब तक अलग नहीं होना चाहूंगा जब तक कि मैं इसको किसी ऐसे व्यक्ति को नहीं बेच दूं जो कि इसकी प्रशंसा नहीं करेगा। Um, who has not that fine feeling, जिसके अंदर इतनी अच्छी फीलिंग है वो नहीं होगी, भावना नहीं होगी, विच इज सो रेयर जो कि बहुत ही दुर्लभ होती है। एंड ब्रीथिंग डीपली, और फिर वो एकदम डीपली वो ब्रीथ करेगा, मतलब एकदम गहराई से वो श्वास, अ, लेते हुए। ही अनरोल ए टाइनी, मतलब इस तरीके से वो बात करता है और ऐसे बात करते करते वो एकदम गहराई से सांस लेते हुए क्या करता है, he unroll a tiny square of blue velvet and pressed it on the glass counter with his pale finger tips. And breathing deeply, और गहराई से वो सांस लेते हुए ही अनरोल वो न, मतलब, अ, खोल डालता था, खोल देता था a tiny square of blue velvet. Tiny मतलब एक छोटा सा स्क्वायर होता है, चौकोर खाना, एक चौकोर जो होता है ब्लू वेलवेट, तो एक ब्लू वेलवेट से एक जो नीला जो मखमल है उसके, अ, स्क्वायर से उसके छोटे चौकोर कपड़े को वो अनरोल करता, खोलता, खोल देता। And pressed it on the glass counter, and pressed मतलब इसको प्रेस करता, इस पे दबाव डालता, ऑन द ग्लास काउंटर मतलब शीशे के काउंटर के ऊपर, with his pale finger tips अपनी पीली, अ, पीले रंग की जो फिंगर टिप्स थी, जो उंगलियों का जो छोर थे, वहां से वो, अ, ग्लास काउंटर के ऊपर, अ, उस कांच के शीशे के ऊपर इस पे वो, अ, उसको प्रेस करता, उस पे दबाव डालता। तो वो इस प्रकार से सारी चीजें हैं वो दिखाता, तो ऐसे शो करता जैसे कि बहुत ही रेयर है, जिससे कि वो रोजमेरी उन चीजों को खरीद ले और उसको अच्छे खासे पैसे मिल जाए। तो देखो today it was a little box, तो आज एक छोटा बॉक्स था, एक लिटिल बॉक्स था। He had been keeping it for her, he had been keeping कि वो रख रहा था, इट इस बक्से को, फॉर हर उसके लिए उस बक्से को वो रख रहा था। He had shown it to nobody as yet, तो वो ऐसे बोलता था कि he had shown it to nobody, इसने ऐसे किसी को भी नहीं दिखाया, एज येट मतलब अभी तक उसने किसी और को ये नहीं दिखाया था बक्स। An exquisite little enamel box with a glaze so fine it looked as though it had been, uh, baked in cream, कि an antiquated little enamel box, कि एक एंटिक्वेटेड मतलब एकदम, अ, बहुत ही मतलब अच्छी चमक वाला एक छोटा सा एनामल बॉक्स था, विद ए ग्लेज एक ऐसी चमक के साथ में, सो फाइन जो कि बहुत ही फाइन थी, बहुत ही अच्छी चमक के साथ में ये एक छोटा सा चमकदार एनामल को बॉक्स था। एनामल एक धातु होती है, उसका बॉक्स था। इट लुक्ड, जो कि ये दिखाई देता था एज दो जैसे कि it had been baked in cream, जैसे कि ये क्रीम के नीचे पका हुआ हो, क्रीम में बेक किया गया हो, इसको क्रीम में सेका गया हो, तो इस प्रकार का वो दिखाई देता था।
On the lid a minute creature stood under a flowery tree and a more minute creature still had her arms round his neck. कि ऑन द लिड, और इसका जो लिड था, इसकी जो ढक्कन था, उसके ऊपर ए मिनट क्रिएचर मतलब एक छोटा सा जो क्रिएचर, एक छोटा सा जो जीव था, वो स्टूड खड़ा था अंडर ए फ्लावरी ट्री, कि एक फ्लावरी ट्री के नीचे एक आ, मतलब फ्लावर यानी जो फूल वाला जो ट्री होता है, पेड़ होता है, उसके नीचे एक आ, उसके ढक्कन के ऊपर एक छोटा सा क्रिएचर है वो खड़ा था, मतलब उसका चित्र बनाया हुआ था। And a more minute creature, और एक दूसरा जो क्रिएचर था, still had her arms round his neck, उसके नेक, उसकी गर्दन के चारों तरफ वो अपने आर्म को डाले हुए था। दूसरा क्रिएचर, एक क्रिएचर तो फ्लावरी ट्री के नीचे खड़ा था और दूसरा जो क्रिएचर था, जो जीव था, प्राणी था, वो उस पहले वाले के गले के चारों तरफ अपने आर्म्स को डाले हुए था। Her hat really no bigger than a geranium petal, कि हर हैट, उसका जो हैट था, उसका जो टॉप था, रियली नो बिगर, कि वास्तव में वो बड़ा नहीं था, अधिक बड़ा नहीं था, देन ए जेरेनियम पिटल, कि एक जेरेनियम पिटल, पिटल होती है एक पंखुड़ी, तो जो जेरेनियम मतलब जो एक फूलों की जो कटी हुई डाल होती है तो उसको बोलते हैं जेरेनियम, मतलब फूलों की एक जो कटी हुई जो डाल होती है उसकी पंखुड़ी की बजाय वो ज्यादा बड़ा नहीं था, उसका जो टॉप था। हंग फ्रॉम ब्रांच, जो कि एक ब्रांच, एक शाखा से हंग मतलब लटका हुआ था, तो इस प्रकार का चित्र बना हुआ था। इट हैड ग्रीन रिबन्स, इसके ऊपर ग्रीन रिबन थे, हरे रंग के रिबन थे। And there was a pink cloud, और वहां पे एक पिंक क्लाउड था, एक गुलाबी रंग का एक क्लाउड था, बादल था। Like a watchful cherub floating above their head, like जो कि कैसे दिखाई देता था, ए वॉचफुल, वॉचफुल मतलब एक जो पहरेदार होता है, जो निगरानी करता है, ध्यान देता है, चेरब होता है देवदूत, फ्लोटिंग अबव देयर हेड, जैसे कि उसके हेड के ऊपर, सर के ऊपर फ्लोटिंग मतलब तैरता हुआ एक निगरानी रखने वाला, तैरता हुआ एक देवदूत हो, उस प्रकार से वो एक बादल है वो उसके ऊपर था पिंक कलर का, जैसे कि उसके सिर के ऊपर निगरानी करने वाले देवदूत के समान वो तैरता हुआ एक पिंक कलर का जो क्लाउड है वो उसके सर के ऊपर था। Rosemary took her hands out of her long glove. अब रोजमरी है वो टुक, टुक आउट मतलब बाहर निकालना, हर हैंड्स अपने हाथों को बाहर निकाला, हर लॉन्ग ग्लोव्स कि अपने लंबे जो ग्लव्स थे, लंबे दस्ताने थे, उनमें से अपना जो हाथ है वो रोजमेरी ने बाहर निकाला। She always took off her glove to examine such things, कि शी ऑलवेज वो हमेशा टुक ऑफ उतारती थी, हर ग्लव्स अपने ग्लव्स को, अपने दस्तानों को, टू एग्जामिन, एग्जामिन करने के लिए, परीक्षण करने के लिए, सच थिंग्स कि इस प्रकार की चीजों को एग्जामिन करने के लिए वो हमेशा से अपने ग्लव्स है वो उतारती थी, अपने जो दस्ताने हैं वो उतारती थी। यस हाँ, she like it very much, उसने इसे बहुत अधिक पसंद किया, मतलब वो जो एनामल बॉक्स था उसको उसने बहुत अधिक उसने आ, उसको लाइक किया, उसको पसंद किया। शी लव्ड इट, उसने इसे लव किया मतलब उससे प्यार किया था। It was a great duck, कि एक बड़ी बतख के जैसा था, एक बड़ी बतख थी। शी मस्ट हैव इट, कि वो उसे अवश्य ही लेगी, मस्ट मतलब जोर दे दिया गया है कि वो इसे अवश्य लेगी। And turning the creamy box, और उस क्रीमी बॉक्स को मतलब क्रीम के रंग के उस बॉक्स को टर्निंग मोड़ते हुए, ओपनिंग एंड शटिंग इट, इसको खोलते और बंद करते हुए, शी कुडंट हेल्प नोटिसिंग, तो वो इस पे ध्यान दिए बिना नहीं रह सकी। कुडंट हेल्प, कुडंट हेल्प मतलब uh, कोई चीज अपने वश में नहीं होना, तो वो इस पे ध्यान दिए बिना नहीं रह सकी कि how charming her hands were against the blue velvet, कि उसके जो हाथ हैं वो ब्लू वेलवेट के अगेंस्ट, मतलब उस नीले मखमल के विरोध में उसके जो हाथ थे वो कितने चार्मिंग लग रहे थे, कितने अच्छे लग रहे थे, प्यारे लग रहे थे। तो इस चीज पे ध्यान दिए बिना वो नहीं रह सकी। The shopman in some dim cavern of his mind, कि द शॉपमैन मतलब जो शॉपमैन था, जो दुकान का जो आदमी था, जो दुकान वाला था, in some dim cavern, cavern मतलब गुफा होती है, ऑफ हिज माइंड के अपने माइंड की गुफा में, मतलब कोई चीज है वो अपने उस डिम, उस अंधकार से युक्त अपने माइंड की वो गुफा के अंदर, may have dared to think so too, मतलब जो दुकान वाला था जब वो सोच रहे थे उस वेलवेट जो ब्लू कलर का था तो उसके हाथ कितने प्यारे लग रहे थे, तो वो दुकान वाला है वो अपनी उस गहरी डिम उस गुफा के अंदर, अपनी माइंड की गुफा के अंदर, may have dared to think so too, वो भी ये सोचने का साहस कर रहा होगा, मतलब ये चीज वो भी सोच रहा होगा मन ही मन में। For he took a pencil, leaned over the counter and his pale bloodless finger, uh, fingers crept timidly towards those rosy flashing ones as he murmured gently. कि for he took a pencil, कि क्योंकि फिर बाद में उसने क्या किया, उसने एक पेंसिल ली, आ, उस दुकान वाले ने एक पेंसिल ली, लीन्ड ओवर द काउंटर, और वो काउंटर के ऊपर लीन्ड होता है झुकना, काउंटर के ऊपर झुका, एंड हिज पेल, और उसकी जो पेल यानी जो पीली, ब्लडलेस यानी रक्त से रहित, खून से रहित जो फिंगर्स थी, जो उसकी उंगलियां थी, वो क्रेप्ट टिमिडली, टिमिडली मतलब कायरता पूर्वक वो क्रेप्ट यानी वो रेंगी। तो उसने एक पेंसिल ली, काउंटर के ऊपर झुका और अपनी पीली रक्त से रहित कायरतापूर्ण अपनी उंगलियों को उसने रेंगते हुए क्या किया, रेंगते टुवार्ड दोज रोजी, उसने मतलब घुमाए अपने हाथों को, क्रेप्ट रेंगना होता है मतलब वहां पे घुमाया, किन पे, दोज रोजी फ्लैशिंग वन, अभी जो फ्लैशिंग यानी जो चमकदार जो चीजें थी उनमें से एक की तरफ उसने जो अपनी उंगलियां थी ब्लडलेस और जो पेल उंगलियां थी उसको फिराया घुमाया। एज ही मर्मर जेंटली, और वैसे ही वो क्या किया, मर्मर जेंटली मतलब धीरे से वो मर्मर यानी बुदबुदाया, धीरे से वो फुसफुसाया बुदबुदाया कि if I may venture to point out to madam the flowers on the little little ladies bodice, कि इफ आई मे वेंचर कि यदि मैं वेंचर मतलब ये कुछ venture to point out to madam, कि यदि मैं कुछ बता, बताने के लिए आया वेंचर कि यदि मैडम मैं कुछ पॉइंट आउट करना चाहूं, यदि मैं कुछ बताने की इच्छा करूं, बताने की तरफ इशारा करूं, तो the flowers on the little lady bodice, के ये जो फ्लावर्स हैं तो ये जो ये फूल है on the little ladies bodice, कि ये जो छोटे छोटे जो On the little ladies bodice, bodice मतलब जो आ, महिला का लेडीज बॉडीज लिखा हुआ है, तो महिलाओं का जो बॉडीज यानी जो जो वस्त्र होता है, जैसे पुराने टाइम में जो अंगिया होती थी, आंगी बोलते थे लोग उसको, तो उस उस अंगिया के ऊपर उस महिला की जो ये जो वस्त्र है उनके ऊपर ये छोटे छोटे फूल है। अगर मैं इसकी तरफ इशारा करूं, यदि मैं इनके बारे में कुछ बताना चाहूं, तो वो दुकान वाला बोलता है चार्मिंग, तो वो बोलती है कि चार्मिंग सुंदर है, अट्रैक्टिव है। रोजमरी एडमायर द फ्लावर्स, अब रोजमरी है उन फूलों की वो एडमायर करती है, प्रशंसा की थी उसने। But what was the price, लेकिन इसकी प्राइस क्या थी, कीमत क्या थी। For a moment the shopman did not seem to hear, कि फॉर अ मोमेंट एक क्षण के लिए the shopman did not seem to hear, कि जो शॉपमैन था, जो दुकानदार था, वो कुछ भी सुनते हुए प्रतीत नहीं हुआ, मतलब उसने ऐसा शो किया कि वो कुछ सुन नहीं रहा था। Then a murmur reached her, और फिर एक मर्मर, एक जो बुदबुदा थी वो रीच्ड हर, उस तक पहुंची, मतलब उस किस तक पहुंची, जो वो आ, जो शॉपमैन था उस तक पहुंची वो जो आवाज थी। उसने क्या रिप्लाई दिया, twenty eight guineas madam, madam twenty eight guineas, अट्ठाईस गिनी। तो उसने रिप्लाई दिया है अट्ठाईस गिनी उसने बताई है। तो अब देखो क्या होता है कि ट्वेंटी एट गिनीज, अट्ठाईस guineas. Rosemary gave no sign, Rosemary ने कोई साइन नहीं दिया, कोई इशारा नहीं किया। She laid the little box down, she laid मतलब उसने रख दिया वो जो लिटिल बॉक्स था, जो छोटा बॉक्स था उसको नीचे रख दिया। She button her gloves again, उसने दोबारा से अपने जो ग्लव्स थे, दस्ताने थे, उसको बटन किया, मतलब उसके बटनों को बंद किया, अपने ग्लव्स को बंद कर दिया। ट्वेंटी एट गिनीज, अट्ठाईस guineas. Even if one is rich, कि इवन इफ यदि वन इज रिच कोई धनवान होता तो she looked वेग, तो वो एकदम वेग सी, एकदम अस्पष्ट थी वो दिखाई दी, मतलब जो रोजमरी थी वो एकदम अस्पष्ट दिखाई दी उसकी उसकी तरफ, उसको वो अट्ठाईस गिनीज है वो ज्यादा लगी थी। She stared at a plump tea kettle like a plump hen above the shopman's head, कि शी स्टेड, उसने स्टेड किया, उसने घूरा, at a plump tea kettle, वो जो मोटी टी केटल थी, चाय की जो केटल थी, जो चाय की केतली थी मोटी सी, उसकी तरफ घूरा। लाइक ए प्लम्प हैन, एक प्लम्प हैन के समान, एक मोटी हैन के समान, मुर्गी के समान, अबव द शॉपमैन्स हेड, कि उस शॉपमैन, उस दुकान वाले के सिर के ऊपर जो एक प्लम्प हैन की जो एक जो बनी हुई थी, जो मोटी मुर्गी का चित्र जो बना हुआ था, उसके समान उसने मोटी सी जो टी केटल थी उसकी तरफ रोजमरी ने घूरा, घूरते हुए उसने देखा। And her voice was dreamy, और उसकी जो वॉइस थी, उसकी जो आवाज थी वो एकदम ड्रीमी थी, मतलब स्वप्न जैसी लग रही थी। एज she answer, जैसे उसने आंसर दिया, रोजमेरी ने आंसर दिया कि वेल अच्छा, कीप इट फॉर मी, कि इसे मेरे लिए रखना, आ, ये जो एनिमल बॉक्स था उसको मेरे लिए रखना। विल यू, क्या तुम रखोगे? आई विल, मैं यहाँ पे बोल करके वो रुक जाती है। But the shopman had already bought as though keeping it for her was all any human being could ask. But लेकिन जो शॉपमैन था, वो जो दुकानदार था हैड ऑलरेडी बाउड, वो पहले से ही बाउड यानी वो झुक गया था, वो शॉपमैन था जो पहले से ही झुक गया था, एज दो जैसे कि कीपिंग इट फॉर हर, जैसे कि वो उसके लिए रख रहा था, जैसे कि उस बॉक्स को वो एनामेल के लिए ही हर है, वो रोजमेरी के लिए आया है कि इट मतलब उस बॉक्स के लिए आया है, तो वो पहले से ही झुक गया था जैसे कि वो इसको रोजमेरी के लिए रख रहा हो। All any human being could ask, कि जिसके लिए सभी लोग है वो आस्क मतलब ऐसे ही वो बोलेंगे, पूछेंगे कि तुमने उसके लिए ही रखा है, रोजमेरी के लिए ही। He would be willing of course to keep it for her forever, कि ही वुड बी विलिंग मतलब वो खुद विल मतलब इच्छा रखेगा, ऑफ कोर्स वास्तव में, to keep it for her forever, कि हमेशा के लिए उसके लिए ही, हमेशा के लिए रोजमेरी के लिए ही उस बॉक्स को रखने के लिए वास्तव में वो इच्छा करेगा। तो यहाँ पे उसकी खरीदारी के बारे में यहाँ शो किया गया है। इसके बाद में जो मिस स्मिथ है उसकी एंट्रेंस होगी, जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो आई होप आपको इतना वीडियो, ये जो स्टोरी है वो इतनी समझ में आई है। आगे बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है वो होने वाली है। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको पसंद आ रहा है, पढ़ाया हुआ अच्छा लग रहा है, देन आप चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करके बताएं कि आपको कहाँ समझ में आ रहा है, कहाँ नहीं आया। अगर कोई डाउट है तो आप जरूर मुझसे आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। Okay, bye, have a nice day.